नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Rohitash yadav। ये सब क्या हो रहा है <laughs> आप देख रहे हैं, ये जो चीज़ें हो रही हैं, क्या उम्मीद थी ऐसा कुछ होगा? Binance के साथ भी ऐसा होगा नहीं सोचा था। लेकिन ये cryptocurrency है, हमेशा हर वीडियो में हर आदमी बोलता है कि कुछ भी हो सकता है। आप ये नहीं कह सकते कि यहाँ ये सेफ है और ये गड्ढे में जाने वाला है, ये बिल्कुल नहीं कह सकते। किसी के साथ भी कुछ भी हो सकता है, कोई भी यहाँ गॉडफादर नहीं है। तो आप इस चीज़ को हमेशा से ध्यान रखें। क्यों? क्योंकि रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है। अब आज की जो न्यू न्यूज खबरें आ रही हैं उन पे बात करते हैं। पहली बात तो ये कि साहब सैम के साथ क्या चल रहा है, दूसरा ये क्या जो साथ, अ, सैम के साथ हो रहा है वही सीजे के साथ भी होगा क्या? हो सकता है साहब, कुछ भी नहीं कह सकते कि नहीं हो सकता। सैम यानी कि सीईओ FTX, ठीक है, बहुत अच्छी तरह जानते हैं आप, जो यहां से अपना का-, कांड कर करा के और बहामास चला गया था, वहां बैठ के आराम से चैन की जिंदगी गुजार रहा था। लेकिन जैसे ही अमेरिका का यहां से डंडा पड़ा, वहां वो अरेस्ट हो गया। जो मैंने अपने Twitter और Telegram दोनों पर शेयर किया था कि साहब Sam Bankman Fried CEO FTX arrest हो गया है बहामास में। तो ये, ये कहो कि बहामास ने इसको अरेस्ट किया, ऐसा नहीं है, ये कहीं ना कहीं अमेरिका के प्रेशर पे ऐसा हुआ है। भाई अब तक तो वही था, तब तो अरेस्ट नहीं किया था, लेकिन अब उसको वहां अरेस्ट कर लिया है। तो कुछ ना कुछ एक अब लंबी कहानी और चलेगी। अब आते हैं हम CZ Binance पर, क्या ये भी अरेस्ट होगा? हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। इसलिए नहीं है कि साहब जब अमेरिका के साथ कुछ ऐसी चीजें घटती है ना तो वो कुछ भी करता है। सैम को छोड़ रखा, छोड़ रखा, लेकिन देखा कि अब मामला फंस रहा है तो अरेस्ट कर दिया। तो वही चीज सीजे के साथ भी हो सकती है। क्यों? सेम चार्जेस वही सीजे के ऊपर भी लगाए जा रहे हैं। मनी लॉन्ड्रिंग जो उस पर लगा हुआ है वही इस पे भी, क्यों उस पर अभी तक केस नहीं लगा था, लेकिन मनी लॉन्ड्रिंग, क्रिमिनल और, अ, सिक्योरिटी, ये तीनों के तीनों चार्ज सैम बैंकमैन फ्राइड पर भी लगाए जा रहे हैं और यही तीन चार्ज जो है CZ Binance पर लगाए जा रहे हैं। तो जब यही तीन चार्ज लगा के उसको अरेस्ट किया जा रहा है, यानी कि FTX के सीईओ को, तो भाई फिर अगर यही चार्ज सीजे पर लगे, CZ Binance पर, तो अरेस्ट ये भी हो सकता है। तो कहते हैं ना कि कुछ भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जब होगा वो तब की बात है। लेकिन यहां सीजे के लिए एक चीज फायदेमंद है, वो ये है कि इनके सामने तीन ऑप्शन है कि आप जो है जो चार्जर्स हैं उसके लिए वो डील भी कुछ इनकी अंदर खाने चल रही है। अगर वो डील हो जाती है, मतलब जो फाइन वगैरह लगेगा और सीजे वो अगर, अ, फाइल कर देता पूरा का पूरा, तो फिर मे भी हो सकता है सब कुछ खत्म कहानी और कुछ नहीं होगा फिर। यानी कि ये डील अभी चल रही है। क्योंकि एक चीज और भी है यहां पर, जो भी न्यूज निकली है वो केवल सोर्सेज से निकली है, यानी अभी तक जस्टिस डिपार्टमेंट से कोई भी ऑथेंटिक चीज नहीं आई है, यानी कोई ट्वीट या कोई ऐसा बयान नहीं आया है जैसे ये कहें कि हाँ ये चीज फुल एंड फाइनल है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये क्या है, सोर्सेज से निकली हुई चीजें। तो हम ये भी कह सकते हैं कि भाई या सीजे को टारगेट किया जा रहा है, हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। क्यों? क्योंकि जब सीजे ने एक ट्वीट ने केवल एक ट्वीट ने FTX को खत्म कर दिया। तो भाई देखिए फिर अब सब मिल, और फिर बहुतों को टारगेट सीजे ने भी किया जब सीजे की चल रही थी, लेकिन आज की डेट में सीजे कहीं ना कहीं अब प्रेशर में है। क्यों? अब सारे के सारे मिलके एक तरह से, भाई होता क्या है, पहले सोशल मीडिया के जरिए ही टारगेट किया जाता है, तो वही चीज हो रही है। अभी देखिए जितने भी अब आर्टिकल आ रहे हैं वो सब सीजे के खिलाफ आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं मीडिया एक तरह से अब बिका हुआ है। आप ये कह सकते हैं कि भाई अब एक तरह से मीडिया सीजे के पीछे पड़ गया है। क्यों? अब प्रूफ ऑफ रिजर्व भी जो सीजे ने दिया उस पर भी सवालात उठ ही रहे हैं कि भाई ऐसा कैसे हो गया, ये क्यों हो गया, वो क्यों हो गया, तो उस पर भी अब सवाल उठ रहे हैं। तो कुल मिला के अब जो टारगेट है वो है इंडस्ट्री का सबसे बड़ा आदमी कौन, CZ Binance. तो आगे कुछ भी हो सकता है, अरेस्ट भी हो सकता है, BNB डूब भी सकता है, ये नहीं कह सकते कि नहीं हो सकता। लेकिन यहां मैं आपको एक अपॉर्चुनिटी बताता हूं। देखिए सीजे इतनी जल्दी हार नहीं मानेगा, एक चीज और भी है, क्योंकि सबसे बड़ा इंडस्ट्री का प्लेयर है। दूसरा, एक वहां पर उसको वो ऑप्शन जो मिला हुआ है, अगर मान लीजिए फाइन देके वो अपना छूटता भी है तो देखिए वो फाइन पे कर सकता है, नो प्रॉब्लम। तो यहां पर लेकिन एक प्रेशर जरूर बनेगा BNB पर। तो BNB पर जो प्रेशर बनेगा तो देखिए अभी ऑलरेडी बना भी है, जो दो सौ पैंसठ डॉलर तक BNB गिर चुका, ठीक है, अभी वही दो सौ छियासठ डॉलर के आसपास BNB चल रहा है। तो जब यहां तक आ गया है तो देखिए थोड़ा बहुत और भी गिरेगा जो प्रेशर चल रहा है। लेकिन यहां आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप अभी से बाय करने लग जाएं। अभी आप नजर रखिए दो दिन, आज का दिन और कल का दिन, चौदह तारीख, क्योंकि चौदह तारीख को रेट ऑफ इंटरेस्ट आना है, आज सीपीआई डाटा आना है अमेरिका में, तो कुछ यहां ये कंडीशन क्लियर हो जाएगी। क्या इसके बाद भी उसमें गिरावट जारी रहती है BNB में? अगर गिरावट जारी रहती है तो देखिए फिर उसको गिरने दीजिए, देखिए अभी आप बाय मत कीजिए, देखिए कितना गिरता है। और अगर आपको लगता है कि यहां से अब मामला फिर से BNB ऊपर चलने लगा तो आप एक छोटा सा अमाउंट यहाँ बाय कर सकते हैं। क्यों? मौके बहुत रोज रोज नहीं आते। देखिए सीधी सी बात है, हम तीन ही कॉइन तो सबसे अभी सेफ मान के चल रहे थे भाई, बीटीसी, इथेरियम और BNB, लेकिन BNB के साथ ऐसा हो गया तो वो कहते हैं किसी के साथ भी कुछ भी हो सकता है। तो ये है आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी, लेकिन यहां risk पूरा हंड्रेड परसेंट का है, ये बात ध्यान रखिए, क्योंकि यहां पर कुछ भी कभी भी हो सकता है। जो नहीं सोचा था वो सुबह उठते ही न्यूज ऐसी मिलती है, आप देख लीजिए। तो यहां आज की डेट में वही चल रहा है कि देखिए सैम अरेस्ट हो चुका है, BNB गिर रहा है और CZ Binance भी अरेस्ट हो सकता है अगर सेम केस रहे तो। लेकिन यहां देखिए Binance खत्म नहीं होगा। अगर आप ये कहते हैं कि Binance खत्म हो जाएगा, नहीं होगा, वो इसलिए नहीं होगा। देखिए Binance अगर कुछ दिक्कत आती भी है तो यूएस में आएगी, Binance यूएस जो है मे भी हो सकता है उस पर कुछ कहते हैं रेगुलेशंस कुछ स्टॉप वगैरह कुछ किया जाए, वो उसके साथ हो सकता है। जो यूएस binance है ओनली, ये ग्लोबल लेवल पे जो binance की और ब्रांचेज हैं वहां वो इंपैक्ट नहीं आएगा ऐसा, लेकिन आएगा अभी तो केवल यूएस binance पर आएगा। उसको हो सकता है कि वो रोक दिया जाए कुछ, मे भी कुछ भी हो सकता है, उसके बारे में अभी आगे जो भी होगा वो बताएंगे। लेकिन एक अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर कोई प्रॉब्लम आएगी तो यूएस binance पर आएगी, ना कि जो ग्लोबल लेवल पे binance की ब्रांचेज हैं वहां पर। लेकिन मैंने कहा ना आपके लिए अपॉर्चुनिटी, मैं यहाँ पर अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहा हूँ, क्या ऐसा हो सकता है, तो मे भी हो सकता है, लेकिन आप दो दिन पहले वेट करें। अगर प्राइस और गिरता है तो गिरने दें, और लगता है कि यहाँ से मामला कुछ सेटल है तो आप एक हल्की हल्की सी छोटी मोटी बाइंग बना सकते हैं, लेकिन वेट एंड वॉच। अभी थोड़ा सा मामला गर्म है। और यहाँ पर एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा, देखिए कल से BNB गिर रहा है और कल से ही shiba inu का प्राइस भी गिर रहा है। shiba inu का प्राइस ये मान लीजिए 0.5 टाइम 0 और 86 की सीरीज तक गया और अभी 88 की सीरीज में चल रहा है। तो shiba inu के प्राइस में भी कल से ये मान लीजिए लगभग 6% की गिरावट है, और उधर BNB भी आपका जो है 7 से 8% गिरा हुआ है। तो जो गिरावट सबसे ज्यादा देखी जा रही है वो इन दोनों में ही ज्यादा देखी जा रही है। बीटीसी ने अपने आप को कवर कर लिया, बीटीसी जरूर आपका 16,800 तक आया था, लेकिन उसके बाद फिर से आज 17,150 200 तक चला गया है। तो बीटीसी ने कुल मिला के ऐसा कोई ज्यादा पैनिक वाली चीज नहीं दिखाई, बीटीसी स्थिर है, लेकिन BNB गिर रहा है और इधर shiba inu भी जो है गिर रहा है। shiba inu की तो पोजीशन जो है एक और घट के 15 पे पहुंच गया, जो 14 पे चल रहा था उसकी पोजीशन और एक डाउन नीचे चली गई, और मे भी हो सकता है कि ये 16वें नंबर पे चला जाए, इससे ऊपर 16 ना आ जाए। तो ये कुछ ना कुछ अभी थोड़ा सा BNB shiba inu इनमें ज़्यादा ही चल रहा है। तो कहीं ना कहीं वो कहते हैं पैनिक सेलिंग। तो एक वेल ने जो है लगभग 2 ट्रिलियन से ज़्यादा shiba inu को सेल भी किया है। तो ये क्या है, कहीं ना कहीं पैनिक सेलिंग हो रही है जो BNB में भी हो रही है और कहीं ना कहीं थोड़ी सी shiba inu में भी हो रही है। तो आप केवल अभी मार्केट पर नज़र रखिए और जो मैंने कहा कि अपॉर्चुनिटी अगर आपको दिखाई देती है तो उसका फायदा जरूर उठाइएगा, लेकिन पूरी रिसर्च के साथ 100% risk है इसमें, तो आप थोड़ा सा ध्यान जरूर रखें। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ। नमस्कार।